बच्चों, हमारा चल रहा है अध्याय चार और आज हम पढ़ने जा रहे हैं गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर में भी पढ़ेंगे हम आज चल कुंडली गैल्वेनोमीटर। हालांकि आप लैब में जाते हैं तो आपको गैल्वेनोमीटर देखने को मिलता है, वहाँ पे तीन एक जैसी आकृतियां नजर आती है। एक होता है एमीटर जिसपे ए लिखा होता है, दूसरा होता है वोल्ट मीटर जिसपे क्या होता है वी लिखा होता है, तीसरा होता है गैल्वेनोमीटर जिसपे क्या होता है जी लिखा होता है। इस तरह का डब्बा सा बना होता है, अपने पास एक डब्बा सा बना हुआ देखते हैं वहाँ पे, यहाँ पे यह आकृति लगी होती है चित्र है ना, तो जिसमें जी लिखा हुआ वो गैल्वेनोमीटर है, जिसमें ए लिखा हुआ एमीटर है, जिसमें वी लिखा हुआ वो क्या है आपका वोल्ट मीटर है। अब आपको तो ये पता ही है एमीटर से धारा मापते हैं और वोल्ट मीटर से क्या करते हैं विभव को मापते हैं। गैल्वेनोमीटर क्या काम आता है, याद कीजिए आपने मीटर ब्रिज, विभव मापी, मीटर सेतु, इन सब के बारे में पढ़ा था। तो वहां पे हमने गैल्वेनोमीटर से क्या किया था, जोकी को जोड़ा था, याद आया कुछ? उस जोकी को टच करते हैं तो धारा की दिशा दिखाता है। तो गैल्वेनोमीटर सामान्यतः विक्षेप को देखने के काम आता है। गैल्वेनोमीटर एक ऐसी युक्ति है जिसे आप वोल्ट मीटर और एमीटर में भी बदल सकते हैं। तो आप हेडिंग डालिए धारा मापी गैल्वेनोमीटर। इसका परिभाषा देखना चाहें तो हम कह सकते हैं कि धारा मापी किसी विद्युत परिपथ में विद्युत धारा के सहसूचन के लिए प्रयुक्त की जाने वाली युक्ति है। साथ ही धारा मापी को रूपांतरित करके इसे एमीटर एवं वोल्ट मीटर बनाए जा सकते हैं। इसे एमीटर और वोल्ट मीटर बनाए जा सकते हैं, जिन्हें क्रमशः धारा व विभवांतर के मापन के काम में लेते हैं। आपको पता ही है एमीटर किसके काम आता है, धारा मापने के, वोल्ट मीटर विभव को मापने के काम आता है। अब चर्चा करें कि धारा मापी का सिद्धांत क्या है, गैल्वेनोमीटर किस सिद्धांत पे कार्य करता है। इससे पहले अपन ने पढ़ा उसी सिद्धांत पे कार्य करता है कि किसी धारावाही कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर कार्यकारी बल आघूर्ण का जो परिमाण होता है कुंडली में क्या था वो प्रवाह धारा के समानुपाती होता है। पहले देखा था अपन ने इससे पहले वाले वीडियो में क्या होता है, वहां पे आघूर्ण का मान क्या होता है कुंडली में प्रवाह धारा के क्या होता है समानुपाती होता है। इस तथ्य का उपयोग ही धारा मापी में किया जाता है। अभी हम डिटेल में भी देखेंगे कैसे किया जाता है। टो समानुपाती आई होता है, उसी पे आधारित है। देखिए मुख्यतः धारा मापी जो है आपके दो प्रकार का होता है। पहला है चल कुंडली धारा मापी जिसके बारे में हम आज चर्चा कर रहे हैं। दूसरा है चल चुंबक धारा मापी। हालांकि चल चुंबक धारा मापी हमारे सिलेबस में नहीं है तो हल्का फुल्का देख लेते हैं और फिर डिटेल में चलते हैं हम चल कुंडली धारा मापी को देखने के लिए। चल चुंबक धारा मापी क्या होता है, तो आप लिख सकते हैं ऐसा धारा मापी जिसमें चुंबक गतिशील हो। नाम से पता चला ना, चल चुंबक, चुंबक जिसमें चलता हो, तो इसका मतलब ऐसा धारा मापी जिसमें चुंबक गतिशील हो परंतु कुंडली क्या हो, स्थिर हो, उसमें कुंडलियां होती है, कुंडली क्या हो, स्थिर हो, इन्हें चल चुंबक धारा मापी कहते हैं या कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं स्पर्श या धारा मापी, सिलेबस में नहीं है ये अपने, इसलिए ज्यादा चर्चा इस पर नहीं करेंगे। बात करते हैं हम इसकी चल कुंडली धारा मापी की, कि चल कुंडली धारा मापी क्या होता है। तो देखिए अभी हमने किसको कहा था, चुंबक को चलाया था, यहाँ पे कौन चलेगा? चल कुंडली, कुंडली चलेगी, चुंबक क्या होगा? स्थिर रहेगा। चुंबक क्या होगा अपना? स्थिर रहेगा। तो हम बोल सकते हैं ऐसे धारा मापी जिसमें चुंबकीय ध्रुव स्थिर हो, जिसमें क्या हो? चुंबकीय ध्रुव स्थिर हो, लेकिन चुंबकीय क्षेत्र में रखी कुंडली क्या करती हो? घूर्णन गति के लिए स्वतंत्र हो, ताकि घूम सके। जो आपकी कुंडली है वो क्या है? घूर्णन गति के लिए क्या होना चाहिए? स्वतंत्र होनी चाहिए। चल कुंडली धारा मापी कहलाते हैं। यानी ऐसा धारा मापी जिसमें चुंबकीय ध्रुव तो स्थिर है, किंतु कुंडली क्या है? घूर्णन करने के लिए स्वतंत्र है, वो क्या कहलाएगा? चल कुंडली धारा मापी कहलाएगा। समझ गए बात को? नोट डाउन भी कर लिया होगा आपने, कॉपी में लिख लिया होगा इस चीज को। ये काम क्या आता है, है ना? ऐसी सुग्राह्य युक्ति जिसकी सहायता से धारा का सहसूचन, धारा की दिशा व धारा का मापन किया जाता है, चल कुंडली धारा मापी कहलाता है। यानी ये क्या है? धारा का सहसूचन में काम आएगा, धारा की दिशा देखने के काम आएगा और धारा का मापन करने के काम आएगा। तो चल कुंडली धारा मापी का एक और परिभाषा इस तरह दे सकते हैं। अब इसमें जो धारा मापी जाती है, इसमें धारा कैसे मापते हैं? माइक्रो एम्पियर में मापते हैं। एक तो एम्पियर होता है, एम्पियर से छोटा क्या हो जाएगा? माइक्रो एम्पियर होगा। तो यहाँ जो धारा मापी जाती है वो माइक्रो एम्पियर में मापी जाती है। समझिए बात को, ये बात अपने समझ में आ गई कि चल कुंडली धारा मापी क्या होती है। चर्चा करें कि यह किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो अभी मैंने जो सिद्धांत बताया उसी पे कार्य करता है कि जब किसी धारावाही लूप या कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उस पर क्या होता है, एक विक्षेपक बल युग्म कार्य करता है। जैसा कि इससे पहले वाले वीडियो में आपने देखा था, है ना। जब वो विक्षेपक बल युग्म में कार्य करता है तो क्या होता है, टो लगता है ना, ये घूमने लग जाता है। तो वही नियम यहाँ लगेगा। और इसका जो परिमाण आता है वो क्या होता है, निकाला हुआ है पहले अपना, अपन ने निकाला था बल आघूर्ण, क्या निकला था, N I A B cos alpha, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर आई बढ़ेगा तो टो भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो सीधी सी बात है, कुंडली में धारा के क्या हो रहा है, ये समानुपाती हो रहा है, यानी टो क्या आ रहा है, समानुपाती है आई के। अगर एन कांस्टेंट कर दूं, ए क्षेत्रफल वगैरह ये कांस्टेंट कर दें, आई को बढ़ाएंगे तो टो भी क्या होगा, बढ़ेगा। ये इसका मुख्य सिद्धांत है, यानी जितनी धारा बढ़ाई जाती है टो उतना ही क्या होता है, बढ़ जाता है। क्लियर। यहां पे जो चल कुंडली धारा मापी की बात कर रहे हैं, यह भी दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है निलंबित कुंडली गैल्वेनोमीटर और दूसरा होता है किलकित गैल्वेनोमीटर। मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगा आपसे निलंबित कुंडली गैल्वेनोमीटर की। इसकी भी करेंगे, किलकित गैल्वेनोमीटर भी पढ़ेंगे, लेकिन वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए, ये बात आपके समझ में आ गई। धारा मापी क्या था, दो तरह के थे, एक तो कुंडली चलता था, दूसरे में चुंबक चलता था, है ना। चल चुंबक वाला था और चल कुंडली वाला। चल चुंबक को हमने छोड़ दिया क्योंकि सिलेबस में नहीं था। हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं चल कुंडली धारा मापी की। और ये चल कुंडली धारा मापी भी क्या है, दो प्रकार का है। पहला है निलंबित कुंडली गैल्वेनोमीटर और दूसरा है किलकित गैल्वेनोमीटर। तो हम किस पे चर्चा करें अब, सबसे पहला ले लेते हैं निलंबित कुंडली गैल्वेनोमीटर।
निलंबित कुंडली गैल्वेनोमीटर। तो देखिए क्या होता है इसमें, क्या होता है, एक आयताकार कुंडली होती है। निलंबित कुंडली गैल्वेनोमीटर में क्या होता है, एक आयताकार कुंडली होती है जिसपे क्या होता है, बहुत अधिक संख्या में विद्युत रोधी तार लिपटे हुए रहते हैं। आयताकार कुंडली है, बहुत अधिक संख्या में विद्युत रोधी तार क्या होते हैं, लिपटे होते हैं। ठीक है, इस कुंडली को क्या करते हैं, घूर्णाल की आकृति होती है जो बेलनाकार सा होता है और प्रबल चुंबकीय क्षेत्र ध्रुव एन और एस के मध्य रिक्त स्थान में निलंबित रखा जाता है। ठीक है, इसको चुंबकीय क्षेत्र के मध्य रखा जाता है और जो कुंडली के बीच में एक मुलायम लोहे का क्रोड होता है, जो कुंडली है उसके बीच में क्या होता है, एक मुलायम लोहे का क्रोड होता है जो कुंडली को स्पर्श नहीं करता है। ध्यान रखना, इसको स्पर्श नहीं करता है। कुछ इस तरह दिखता है ये, देखिए यहाँ पे ये अपने पास क्या है, ये देखिए यहाँ पे ये क्रोड है और ये क्या है, कुंडली है। इस कुंडली के बीच में हमने क्या किया, क्रोड को रख रखा है, ये क्रोड इनको स्पर्श नहीं करता। और यहाँ पे क्या है, ये नॉर्थ और साउथ के क्या है, चुंबकीय क्षेत्र हैं, ध्रुव है नॉर्थ और एक साउथ है। ठीक है, इनको भी बांधा जाता है। यहाँ पे आप चित्र को देख सकते हैं, यहाँ पे दर्पण लगा होता है, इस पे एक तार होता है जिसको फास्फोरस ब्रॉन्ज की तार बोलते हैं। नीचे इसको टी वन पे रखा जाता है, यहाँ पे क्या कहते हैं, इससे कहते हैं जोड़ा जाता है, ऊपर भी जोड़ा जाता है, एक मरोड़दार टोपी लगाई जाती है, एक दर्पण लगाया जाता है। तो चित्र को देख के आप इसकी बनावट को लिख सकते हैं। क्लियर है, लिख सकते हैं। चलिए लिख ही देता हूं। यह कुंडली लंबे था फास्फोरस कांसे के पतले तंतु द्वारा एक मरोड़ी सिस्पेन निलंबित होता है, यानी रखा होता है, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, जिसको अपन क्या करते हैं, टी वन से जोड़ते हैं। इसको अपन ने क्या किया, टी वन पेज से जोड़ देते हैं, तो जिसको टर्मिनल पेज टी वन से जोड़ते हैं। उस तार के नीचे अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पे एक दर्पण नजर आ रहा होगा आपको। यहाँ पे क्या आ रहा है अपने को, एक दर्पण नजर आ रहा है। तो इस दर्पण को कहा जाता है समतल दर्पण। यानी इस तार के नीचे सिरे पे एक समतल दर्पण लगा होता है जो क्या करता है, तार और कुंडली के साथ घूमता रहता है। उसमें ऐठन आएगा, जैसे ही क्या होगा, बलागुण काम करेगा तो तार क्या होता है, ऐठने लगता है, तो उसके हिसाब से घूमता है। और इस दर्पण का जो विक्षेप होता है लैंप स्केल की व्यवस्था द्वारा ज्ञात कर लेते हैं। और इस कुंडली का जो निचला सिरा है किससे जुड़ा होता है, चित्र में देखें, इसका जो निचला सिरा है, ये देखिए निचला सिरा पेंच टी टू से जुड़ा हुआ है और साथ में बीच में क्या है, एक स्प्रिंग भी लगा हुआ है। तो स्प्रिंग की सहायता से क्या हुआ, ये टी टू से जुड़ा हुआ है। हम लिख देंगे इस कुंडली का निचला सिरा टर्मिनल पेंच टी टू से एक स्प्रिंग की सहायता से जुड़ा रहता है। देखो चित्र को देख देख के हम इसकी बनावट लिख सकते हैं, यानी चित्र अगर आप बनाना सीख गए तो बनावट भी लिख सकते हैं, या फिर बनावट याद है तो चित्र भी बना सकते हैं। तो दोनों एक दूसरे के क्या हैं, पूरक हैं। आप टर्मिनल टी वन और टी टू है उसको हम क्या करते हैं, बाह्य परिपथ से जोड़ देते हैं। ठीक है, यहाँ पे जो टर्मिनल है आपका टी वन और ये टी टू, इनको हम क्या करते हैं, बाह्य परिपथ से जोड़ते हैं।
धारा को मापने के लिए धारा टर्मिनल टी वन से भेजी जाती है। टी वन से क्या होगी, धारा भेजेंगे, जो क्या होगा, कुंडली में से होती हुई टर्मिनल टी टू से बाहर निकल जाती है। जैसे हम यहाँ से धारा भेजेंगे, यहाँ से भेजेंगे तो इससे तो जाएगी और इससे टी टू से क्या होगी, बाहर निकल जाएगी। क्लियर। धारा जाएगी तो चुंबकीय क्षेत्र होगा, चुंबकीय बल लगेगा, तार में ऐंठन आएगा और क्या होगा, समतल जो दर्पण है उसमें क्या होगा, विक्षेप नजर आएगा। ये कार्यप्रणाली बोली है मैंने, तो चलिए हेडिंग डालिए कार्यप्रणाली, यानी निलंबित कुंडली धारा मापी की कार्यप्रणाली क्या होती है। देखिए कार्यप्रणाली सीधी सी बात है, इससे पहले जो आपने पढ़ा है वही है कि आयताकार कुंडली में जब टर्मिनल टी वन की सहायता से धारा प्रवाहित की जाती है तो इसके दोनों ऊर्ध्वाधर भुजाओं पर क्षैतिज दिशा में बल कार्य करते हैं। ठीक है, जो क्या है, परस्पर विपरीत दिशा में होते हैं लेकिन संरेख नहीं होते हैं। एक दूसरे के विपरीत दिशा में तो होते हैं लेकिन संरेख नहीं होते हैं। और जब संरेख नहीं होते, जैसे मान लो इस पे बल यूँ लगे और इस पे यूँ लगे तो ये क्या होगा, घूमने लगेगा, घूमने लगेगा ना। तो यहाँ पे भी ऐसा ही होता है, जब ये आपका संरेख नहीं होता तो इसके कारण कुंडली पे एक विक्षेपक बल आघूर्ण क्या होता है, लगता है। और वो क्या होता है, कुंडली अपने अक्ष पे क्या होती है, घूमती हुई साम्यावस्था में विक्षेपित हो जाती है। यानी पहले साम्यावस्था में से वो घूम जाती है, अपने साम्यावस्था से क्या होती है, विक्षेपित हो जाती है। ये चीज़ अपन ने पहले भी देखा हुआ है इससे पहले वाले वीडियोज में। देखिए कुंडली के विक्षेपित होने के कारण जो तार है, फास्फोरस का तार है, उसमें क्या होता है, ऐंठन उत्पन्न हो जाता है, थोड़ा सा ऐंठ जाता है वो, और इस ऐंठन के कारण ही क्या होता है, विपरीत दिशा में एक बल आघूर्ण और उत्पन्न हो जाता है। और ये जो विपरीत दिशा में बल आघूर्ण उत्पन्न हो रहा है इसको हम बोलते हैं प्रत्यानयन बल आघूर्ण। ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, प्रत्यानयन बल आघूर्ण कहते हैं। ये जो प्रत्यानयन बल आघूर्ण है आपका, ये क्या होता है, उस ऐंठन कोण के समानुपाती होता है। तार में जो ऐंठन कोण आया उसके क्या होता है, समानुपाती होता है। तो ये भी नोट करने वाली बात है बच्चों, प्रत्यानयन बल आघूर्ण समानुपाती होता है ऐंठन कोण के। पूछ पे जा, पूछ सकते हैं आपसे तो बताना पड़ेगा। और ये जो प्रत्यानयन बल आघूर्ण का मान होता है वो होता है सी फाई के बराबर। और प्रत्यानयन बल आघूर्ण को मैं यहाँ पे क्या करूंगा, टो आर लिख लेता हूं। फाई क्या है आपका, ऐंठन कोण है, सी नियतांक होता है। ठीक है, ये चीजें लिख ली। और अपने को यह पता ही है जो विक्षेपक बल आघूर्ण आया है, हमने पहले वीडियो में देख रखा है, इसको टो डी से लिख दूं, किसके बराबर आया था याद कीजिए, N I A B cos alpha के, और अल्फा की जगह थीटा लिखा था तो हमने लिखा था N I A B sine theta, इसके बराबर ही होता है। तो ये अपन बोल सकते हैं। अब क्या है आपका, साम्यावस्था में विक्षेपक बल आघूर्ण और प्रत्यानयन बल युग्म बराबर और विपरीत होते हैं। जब साम्यावस्था में क्या होंगे, दोनों बराबर होंगे, लेकिन क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। तो अपन ने इन दोनों को क्या किया, बराबर कर दिया। ठीक है, और बराबर कर दिया, इनके मान को हमने रख दिया।
अभी पीछे मान निकला है, हमने इस मान को रख दिया, तो बच्चों ये आ गया N I A B cos alpha बराबर सी फाई। यहां तक बात आपके समझ में आ गई होगी। अपन ने ज्यादा कुछ नहीं किया, दोनों बल थे, बलागुण जो दोनों थे दोनों को हमने क्या किया, इक्वल कर दिया। ये तो आपको पता ही था, ये थोड़ा सा याद कर लीजिए, सी फाई होता है। फाई क्या है, तार का ऐठन एंगल है, कोण है। कुंडली का जो अभिलंब होता है वो हमेशा चुंबकीय बल रेखाओं के क्या होता है, लंबवत होता है। यानी यहाँ पे ए और बी क्या होंगे, परस्पर लंबवत होंगे। जब ए और बी परस्पर लंबवत होंगे तो वही कहानी थीटा 90 डिग्री का, अल्फा क्या हो गया, थीटा 90 का हो गया, अल्फा हो गया जीरो, अल्फा कितना हो गया जीरो। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, अल्फा क्या हो गया जीरो। तो सीधी सी बात है, आप या तो साइन थीटा का मान निकाल लीजिए, साइन थीटा का मान कितना होगा, साइन 90 होगा, और साइन 90 का मान कितना हो गया एक। या फिर आप क्या कीजिए, कोस अल्फा का मान निकाल लीजिए। कोस अल्फा का मतलब है कोस जीरो का मान, कोस अल्फा का मतलब क्या है, कोस जीरो का मान, कोस जीरो का मान एक होता है। तो कुल मिला के यहाँ पे एक आ जाएगा, तो ये बनेगा आपका, इस पे आना है अपने को N I A B cos alpha एक हो गया, बराबर क्या हो गया सी फाई। यहां से मुझे धारा ज्ञात करनी है, तो यहां से धारा ज्ञात कर लीजिए, तो धारा ये ज्ञात हो जाएगा, आई रख लो, सी फाई बटे में क्या होगा, एन ए बी होगा। आई ये आ गया आपके पास। देखिए अगर इनको कांस्टेंट मान लें तो हम ये कह सकते हैं कि आई क्या हो गया, के फाई के बराबर होगा। पूरे को हमने क्या किया, कांस्टेंट मान लिया, यहाँ पे इसको पूरे को क्या किया, कांस्टेंट मान लिया, तो आई बराबर क्या हो गया, के फाई हो गया। यहाँ पे जो मान दिए गए वो क्या है, आई जो वहां दिख रहा है वो गैल्वेनोमीटर में प्रवाहित धारा है, सी प्रत्यानयन नियतांक है, एन कुंडली में फेरों की संख्या है, ए आयताकार कुंडली का क्षेत्रफल है, बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है, फाई क्या है, ऐठन कोण है। यहाँ पे मैंने के क्या मान रखा है, सी बटा एन ए बी मान रखा है। अब इसको देखता हूं, जब इसको मैं चेक कर रहा हूं तो यहाँ पे ये बात मेरे समझ में आ रही है, आई क्या होगा, ऐठन कोण के समानुपाती होगा, यानी जितना ज़्यादा ऐठन कोण होगा उतनी ही ज़्यादा धारा होगी, या धारा जितनी ज़्यादा प्रवाहित होगी ऐठन कोण भी क्या होगा, उतना ही ज़्यादा होगा। बस इसी का मतलब यही है, आप लिख देंगे आयताकार कुंडली में प्रवाहित धारा तार में उत्पन्न ऐठन कोण के क्या होती है, समानुपाती होती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता। गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता, सुग्राही धारा मापी क्या होता है? यदि किसी गैल्वेनोमीटर में अत्यंत अल्प धारा के कारण अधिक विक्षेप प्राप्त होता है तो वह सुग्राही गैल्वेनोमीटर कहलाता है। कई बार पूछ लेते हैं कि सबसे अच्छा गैल्वेनोमीटर क्या होगा, तो आप ये कहेंगे थोड़ी सी धारा बहते ही क्या हो, बहुत ज़्यादा विक्षेप प्राप्त होता है, तो वो क्या है, बहुत अच्छी धारा मापी है, वो गैल्वेनोमीटर बहुत अच्छा है, सुग्राही धारा मापी कहते हैं। देखिए अभी आपने देखा कि गैल्वेनोमीटर में आई क्या था, फाई के समानुपाती था। मैंने कहा था ना आई बराबर क्या था, के फाई था। आई बराबर क्या था, के फाई। यहां पर अगर मैं वन अपॉन के निकालूं, वन अपॉन के निकालूंगा तो क्या होगा, देखिए निकाल ही देता हूं, यहां से के निकालता हूं तो आई अपॉन फाइव आता है, और वन अपॉन के निकालूंगा तो फाइव अपॉन क्या होगा, आई आएगा। फाइव अपॉन क्या होगा, आई आएगा। के का मान क्या था, सी बटा एन ए बी था, तो वन अपॉन के का मान क्या होगा, एन ए बी बटा सी हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे वन अपॉन के क्यों निकाल रहे हैं, तो सीधी सी बात है वन अपॉन के को ही क्या कहते हैं, सुग्राहिता कहते हैं। तो ये सुग्राहिता किसके बराबर आ गई, तो आप ये कहेंगे इसकी सुग्राहिता क्या होगी, एन ए बी बटा सी के बराबर है। ठीक है, यानी कुल मिलाकर आप लिख देंगे वन अपॉन के क्या है, गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता है, फाई गैल्वेनोमीटर में उत्पन्न विक्षेप या ऐंठन कोण है, आई आपको पता ही है, सी आपको पता ही है, गैल्वेनोमीटर में प्रवाहित धारा, सी क्या है, निलंबन के ऐंठन का नियतांक है। तो ये आपके पास क्या आ गया, सुग्राहिता निकालने का फॉर्मूला आ गया। अगर आपसे सुग्राहिता का फॉर्मूला पूछा जाता है तो एस आई बराबर वन अपॉन के क्या हो गया, फाई अपॉन आई या फिर एन ए बी बटा सी कह सकते हैं। ठीक है, चलिए धारा की सुग्राहिता देखें। किसी गैल्वेनोमीटर में इकाई धारा के कारण उत्पन्न विक्षेप को हम क्या कहते हैं, गैल्वेनोमीटर की धारा सुग्राहिता कहते हैं। दोबारा सुन लें कि किसी गैल्वेनोमीटर में इकाई धारा के कारण उत्पन्न विक्षेप को गैल्वेनोमीटर की धारा सुग्राहिता कहते हैं। ठीक है, कहने का मतलब यह है कि धारा सुग्राहिता किसके बराबर होगी, विक्षेप बटा धारा के होगी। विक्षेप बटा धारा, यानी अपने पास क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा फाई बटा आई, है ना। यहां पे फाई का मान रखा तो एन ए बी बटा सी अपॉन वन अपॉन के था, है ना। इसका मतलब ये हो गया कि किसी गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता एन बी ए के बढ़ने पे या सी के उपयुक्त मान तक घटने पे बढ़ती है। सिंपल सी बात है, देखिए यहाँ पे एस आई है अपने पास, ये एन ए बी बटा सी, एन को बढ़ाऊंगा तो बढ़ेगी, ए को बढ़ाऊंगा तो बढ़ेगी, बी को बढ़ाऊंगा तब भी बढ़ेगी, और सी को घटाऊंगा तो क्या होगी, तब भी बढ़ेगी। तो बढ़ाना चाहते हैं तो क्या करेंगे आप, एन को बढ़ा लीजिए, बी को बढ़ा लीजिए, ए को बढ़ा लीजिए, या फिर सी को क्या करें, घटा दीजिए, तो इसकी सुग्राहिता क्या होगी, बढ़ेगी। इसकी सुग्राहिता क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए चल कुंडली धारा मापी के निलंबन तंतु को लंबा, पतला व फास्फोरस कांसे, है ना, फास्फोरस कांसे का या फिर क्वार्ट्ज निलंबन फाइबर का लेते हैं, क्योंकि इनका प्रत्यास्था गुणांक क्या होता है, बहुत ही कम होता है। इनका जो प्रत्यास्था गुणांक होता है बहुत ही कम होता है। यानी अगर आप गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता बढ़ाना चाहते हैं तो निलंबन तंतु जो तार है वो कैसा होना चाहिए, एक तो लंबा लेना चाहिए आपको, बिल्कुल पतला लेना चाहिए, फास्फोरस कांसे का बना होना चाहिए या क्वार्ट्ज का बना हुआ होना चाहिए, फाइबर का भी लेते हैं, फाइबर का भी ले सकते हो। क्यों लेते हैं, क्योंकि इनका प्रत्यास्था गुणांक क्या होता है, बहुत ही कम होता है, लगभग इतना होता है, एन पाई आर के पावर चार बटे टू एल होता है। आर क्या है, यहाँ पे तंतु का अर्धव्यास है यानी त्रिज्या है। ठीक है, कई बार छोटा सा क्वेश्चन पूछ सकते हैं तो आप ये जवाब दे सकते हैं। तो वहां पर अगर वो मान रखता हूं मैं सी का, तो एस आ गया अपने पास एन ए बी बटा एन, जिसको नीटा बोलते हैं, पाई आर की पावर चार इंटू टू एल। इसका मतलब ये है एस आई को बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए हमें, एल को बढ़ा दीजिए या आर को कम कर दीजिए।
एल को बढ़ा दीजिए, तार लंबा होना चाहिए, बताया भी आपको, और क्या होना चाहिए, पतला होना चाहिए, यानी आर क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। समझ गए बात को? तो यहां से भी अपने को ये बात समझ में आ रही है। अगली हेडिंग डालिए, दस्तांक। दस्तांक क्या होता है? तो इसकी भी अपने पास क्या है, परिभाषा है कि गैल्वेनोमीटर में इकाई विक्षेप उत्पन्न करने के लिए आवश्यक धारा की मात्रा गैल्वेनोमीटर का दस्तांक कहलाता है। परिभाषा याद रखना, ठीक है। यह क्या होता है, सुग्राहिता के व्यतिक्रम के बराबर होता है। बस ये चीजें याद रखना है। गैल्वेनोमीटर में इकाई विक्षेप उत्पन्न करने के लिए आवश्यक धारा की मात्रा गैल्वेनोमीटर का क्या करेगा, दस्तांक कहलाएगा, और किसके बराबर होता है, सुग्राहिता के व्यतिक्रम के बराबर होता है, यानी वन अपॉन गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता आएगी, ठीक है। तो x बराबर आ गया अपने पास धारा बटा विक्षेप बोल सकते हैं, या फिर वन अपॉन गैल्वेनोमीटर की क्या कर सकते हैं, सुग्राहिता बोल सकते हैं। वन अपॉन गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता यानी वन अपॉन क्या था, वो वन अपॉन के था, ये पलट के तो किसके बराबर होगा, वन अपॉन के पलट के के अपॉन वन आ जाएगा। तो सीधी सी बात है, ये फॉर्मूला बन जाएगा इसका, के के बराबर होगा या वन अपॉन एस आई के बराबर होगा या धारा बटा विक्षेप आई बटा फाई के बराबर होगा। इनका मान रख देंगे, आपको पता ही है के का मान क्या है, सी बटा एन ए बी के। अब यहाँ पे भी देख लीजिए, सी को बढ़ाऊंगा तो इसका मान बढ़ेगा एक्स का, इधर एन ए बी को क्या करूं, घटाऊंगा तब बढ़ेगा, समझ गए, उल्टा चलेगा उसके, बिल्कुल सही है। अगली हेडिंग डालें, वोल्टता सुग्राहिता क्या होता है। अभी देखिए हमने क्या देखा, दस्तांक देखा है, ठीक है। वोल्टता सुग्राहिता, धारा मापी टर्मिनल के मध्य एकांक वोल्ट विभवांतर लगाने पर इसमें उत्पन्न विक्षेप को धारा मापी की वोल्टता सुग्राहिता कहते हैं। समझो वापस से, धारा मापी के टर्मिनलों के मध्य, टर्मिनल होते हैं ना दोनों पॉइंट्स, एकांक वोल्ट विभवांतर लगाने पर यानी V बराबर एक लेने पर इसमें उत्पन्न विक्षेप को क्या कहते हैं, धारा मापी की वोल्टता की सुग्राहिता कहते हैं। अगर मैं फॉर्मूला लिखना चाहूं तो ये फॉर्मूला बनेगा वी एस बराबर फाइव बटा वी, वी एस बराबर फाइव बटा वी, और धारा मापी की कुंडली का प्रतिरोध जी हो, वो जो कुंडली है उसका प्रतिरोध क्या हो, जी हो, तो क्या होगा, V बराबर, देखिए ओम का नियम याद होगा आपको, V बराबर होता है I R, I R, R की जगह क्या ले रहे हो, जी ले रहे हो, तो सीधी सी बात है V बराबर क्या होगा, आई जी होगा, जहां आई क्या है, प्रवाहित धारा है। तो अपन ने ओम के नियम से भी ये कह सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब V आ गया आपके पास, देखिए V बराबर क्या होगा, फाइव बटा आई जी, कहाँ से आया, इस V का मान मैंने यहां से उठा के रख दिया, तो ये आ गया अपने पास वी एस बराबर फाइव बटा आई जी, और इनके मान फाइव के मान पहले निकाले हुए हैं अपने पास, वो मान रखेंगे तो एन ए बी बटा सी जी होगा, और उसको अपन एस में कन्वर्ट करोगे तो एस आ जाएगा, वी एस बराबर एस आई बटा जी। यानी ये जो फॉर्मूले हैं क्या काम आते हैं, न्यूमेरिकल हल करने के काम आते हैं, प्रश्न दिए जाएंगे उसको हल करने के कहीं पे तो ये काम में आएगा, कभी ये आएगा, कभी ये आएगा, जो कुछ दिया होगा उस हिसाब से हमें काम में लेना होगा। पिछले फॉर्मूले याद रखते हो तो अगले फॉर्मूले क्या होते हैं, अपने आप बन जाते हैं। बच्चों आज की कक्षा में इतना ही देखेंगे, आगे पढ़ने के लिए मिलते हैं आपसे अगली कक्षा में। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, आपका दिन मंगलमय रहे।